नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूं आपके सामने क्लास 12th ray optics से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 8 और आज के इस लेक्चर का हमारा टॉपिक क्या रहने वाला है? हमारा टॉपिक है optical fiber. सबसे पहले इस लेक्चर में हम समझेंगे कि optical fiber होता क्या है। अगर मैं optical fiber को एक लाइन में डिफाइन करना चाहूं तो मैं बोलूंगा कि optical fiber एक केबल है और जिस केबल से हम ऑप्टिकल सिग्नल को यानी लाइट को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट कर सकते हैं। तो this is simple definition of optical fibre. लेकिन हम इस पूरे लेक्चर में सबसे पहले तो ये पढ़ेंगे कि optical fiber क्या होता है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया। इसके अलावा हम पढ़ेंगे कि optical fiber का कंस्ट्रक्शन कैसे होता है, फिर हम पढ़ेंगे optical fiber का प्रिंसिपल क्या होता है, और हम ये भी डिस्कस करेंगे कि किस तरह से हम लाइट को या किसी एक ऑप्टिकल सिग्नल को optical fiber से प्रोपेगेट करा सकते हैं। अब ये सब पढ़ने से पहले एक छोटी सी कहानी। कहानी क्या है? साल 1990 और उससे पहले और उसके बाद की कहानी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। 1990 से पहले और 1990 के बाद। 1990 से पहले अगर मुझे एक शहर से दूसरे शहर में कॉल करना हो या बात करनी हो या टेलीफोन करना हो तो हम किसका यूज करते थे? लैंडलाइन का यूज करते थे। लैंडलाइन में होता है क्या, आप सब लोगों ने मूवीज में देखी होगी, ऐसे बॉक्स टाइप का होता है, उसके ऊपर एक रिसीवर रखा होता है, उसको उठाते हो आप, ऐसे कान में लगाते हो, हेलो कहते हो, तो दूसरी जगह से मतलब दूसरी जगह आपकी आवाज़ पहुंच जाती है। मान लो मैं अपने शहर का एग्जाम्पल लेके चलता हूँ, जैसे ये हल्द्वानी है, ये मेरा शहर है, इससे थोड़ा सा आगे जाके 30 या 35 किलोमीटर आगे जाके यहाँ क्या है भाई, नैनीताल है। ये क्या है हमारा, नैनीताल है, और ये हमारा क्या है, हल्द्वानी है। मान लिया किसी एक इंसान को हल्द्वानी से नैनीताल किसी दूसरे आदमी से बात करनी है तो किसका यूज करेगा वो, लैंडलाइन का यूज करेगा। और जब लैंडलाइन का यूज करेगा तब वहां पर उस सिग्नल को, जो यहां हमने हेलो बोला, इस सिग्नल को हल्द्वानी से नैनीताल पहुंचाने के लिए पहले यानी 1990 से पहले किसका यूज किया जाता, यहां पर यूज किया जाता कॉपर वायर का। एक कॉपर वायर यहां लगा दिया मैंने, माना 10 कॉपर वायर हैं यहां पर। कितने कॉपर वायर हैं, 10 कॉपर वायर हैं इस तरह से, जो कि हल्द्वानी और नैनीताल के बीच जो टेलीफोन लाइन है उसके अंदर है। ठीक है, हल्द्वानी और नैनीताल के बीच एक लाइन बिछी होगी और उस लाइन के अंदर जो वायर है उस वायर के अंदर 10 कॉपर के वायर हैं। इस तरह जो केबल है उस केबल के अंदर 10 कॉपर के वायर हैं और एक कॉपर के वायर से एक बार में एक ही सिग्नल जा सकता है। ये कहानी आपको समझ में आ रही है? यानी यहां से यहां एक केबल लगी हुई है, उस केबल के अंदर 10 कॉपर के वायर हैं और एक कॉपर वायर से एक ही बार में एक ही सिग्नल जा सकता है। तो यहां से इसने हेलो बोला और यहां से इसने हेलो बोला, ये वाला वायर क्या हो गया, इंगेज हो गया। बचे कितने वायर, 9 वायर बचे। मान लिया यहां से दस बच-, दस लोग बात कर रहे हैं और यहाँ से भी दस लोग बात कर रहे हैं, तो दस की दस लाइनें क्या हो गई, अब बिजी हो गई हैं। अब अगर यहाँ से कोई ग्यारहवां आदमी किसी दूसरे यहाँ एक वाले ग्यारहवें आदमी को कॉल करना चाहे तो उसके टेलीफोन में क्या आएगी, एक आवाज़ आती थी कि इस रूट की सभी लाइनें व्यस्त हैं, कृपया कुछ देर बाद प्रयास करें। ये क्यों आता था? क्योंकि यहाँ पर सिर्फ कितनी लाइनें हैं, दस लाइनें हैं, यानी दस कॉपर के वायर हैं और दस के दस क्या हो गए हैं, यूज हो गए हैं। अब उस अगर ग्यारहवें आदमी को कॉल करना है तो इनमें से किसी एक को कॉल काटना पड़ेगा, तब जाके उस ग्यारहवें आदमी का कॉल लगेगा। ये आपने अक्सर आई थिंक 2007 2006 तक भी ये समस्याएं आती थी, क्योंकि optical fiber उतना ज़्यादा मतलब विस्तृत नहीं हुआ था हमारी इंडिया में, सब जगह optical fiber नहीं पहुंचा था। लेकिन optical fiber के आने के बाद क्या हुआ, हम यहां पर जहां पहले एक बार में 10 सिग्नल भेज पा रहे थे, अब optical fiber के आने के बाद हम एक बार में लगभग 10,000 सिग्नल भेज सकते हैं। कितने सिग्नल भेज सकते हैं भाई? 10,000 सिग्नल एक जगह से दूसरी जगह भेज सकते हैं। यानी जहां पहले 10 लोग बात कर रहे थे एक बार में, यहां आप कितने लोग बात कर पाएंगे? 10,000 लोग बात कर पाएंगे। और आजकल आपको ये रेयरली सुनाई देता होगा कि इस रूट की सभी लाइनें व्यस्त हैं, ऐसा सुनाई ही नहीं देता। हाँ, हो सकता है ऐसा बोल सकता है कि ये नेटवर्क क्षेत्र से बाहर है, वो ऐसी जगह चला गया जहां नेटवर्क नहीं आया, आजकल ये सुनाई देता है। लेकिन ये नहीं सुनाई देता कि इस रूट की सभी लाइनें व्यस्त हैं, क्योंकि हमारे पास बहुत सारी लाइनें हैं और ये बहुत सारी लाइनें हमारे पास पॉसिबल हो पाई क्योंकि हम किसका यूज करते हैं आप ट्रांसमिशन के लिए, optical fiber का यूज करते हैं। और optical fiber से हम एक साथ दस हजार या फिर आठ हजार, नौ हजार इतने सिग्नल एक साथ भेज सकते हैं। तो ये क्या है, optical fiber के आने के बाद कम्युनिकेशन की दुनिया में एक रिवॉल्यूशन है। ऐसे ही एक और एग्जांपल देखो। अब यहां पर क्या था, अगर मेरे को कॉपर वायर से सिग्नल को एक जगह से दूसरी जगह भेजना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, वहां पर सिग्नल की स्पीड क्या है। यहां पर जो स्पीड थी वो लगभग थी कितनी, एक से लेकर दस एमबी पर सेकेंड, मतलब इस स्पीड से यहां पर डेटा ट्रांसफर हो सकता था। लेकिन optical fiber के आने के बाद यही स्पीड कितनी होगी, एक टीबी, या बोल सकते हैं एक टीबी पर सेकेंड, या बोल सकते हैं क्या एक हजार एमबी पर सेकेंड। मतलब या इससे या इससे ज़्यादा का सिग्नल या इससे ज़्यादा एमबी का हम सिग्नल पर सेकंड यहाँ से भेज सकते हैं या डेटा पर सेकंड यहाँ पर ट्रांसफर कर सकते हैं। तो डेटा ट्रांसफर की स्पीड भी क्या हो गई है, इंक्रीज हो गई, किसके आने से, optical fiber के आने से। दूसरी चीज यहां पर क्या है भाई, कॉपर वायर है। अगर कॉपर वायर से सिग्नल जाएगा तो वो किस फॉर्म में जाएगा, कॉपर वायर से सिग्नल करंट के फॉर्म में जाएगा, और जब भी किसी वायर से करंट फ्लो करती है, हम सब जानते हैं वहां पर लॉस होता है, हीट के फॉर्म में लॉस होगा, रेजिस्टेंस वहां पर लॉस का रेजिस्टेंस लगेगा करंट के रास्ते में, उसके मतलब उसकी वजह से वहां पर कुछ लॉस देखने को मिलेंगे, यानी यहां पर क्या होगा, एनर्जी का लॉस होगा। लेकिन जब हम optical fiber से ऑप्टिकल सिग्नल को प्रोपेगेट कराएंगे या एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट करेंगे, तो जो यहां पर लॉस होगा वो लगभग क्या होता है, जीरो लॉस है, थोड़ा बहुत लॉस होता है, लेकिन जो लॉस थोड़ा बहुत होता है वो नेग्लिजिबल होता है, यानी बहुत ही कम यहां पर हमें एनर्जी का लॉस देखने को मिलेगा। तो ये सब जो कुछ हमें मिल रहा है अभी, जो हम फोर जी फाइव जी की बातें कर रहे हैं, ये सब पॉसिबल है किसकी वजह से, optical fiber के आने की वजह से। इसलिए इस optical fiber को समझना और इससे क्वेश्चन आना लाजमी है, है ना, समझना भी जरूरी है और क्वेश्चन आएगा ये भी पक्का है, क्योंकि ये वर्तमान समय की सच्चाई है। ठीक है, तो हिंट डालो क्या optical fiber क्या होता है, मैं सब लिखाऊंगा अभी आपको, लेकिन फिलहाल समझ लेते हैं, थ्योरेटिकली समझ लेते हैं, मैं मुंह से बोलना समझते चलो, लिखने के लिए मैं दोबारा से यहां पर लिख दूंगा, आप उसको फिर अपनी नोटबुक में नोट कर लेना। ठीक है, नोटबुक में नोट करना जरूरी है क्योंकि खाली पढ़ते जाओगे तो फिर कुछ नहीं होने वाला, समझ रहे हो आप लोग? हाँ, खाली स्क्रीन देख के नहीं चलेगा। ठीक है, ओके, नाउ हेडिंग क्या है हमारी भाई, optical fiber है। Optical fiber क्या होता है अभी हमने समझ लिया, एक थ्रेड होती है या एक थ्रेड का होगा, यहाँ बोलते हैं एक पतला केबल होती है जिससे हम ऑप्टिकल सिग्नल को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट कर सकते हैं। तो this is our optical fibre. दूसरी जाती है यहाँ पर क्या, कंस्ट्रक्शन ऑफ optical fiber. इसका कंस्ट्रक्शन कैसे होता है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, बोर्ड में आता है, अगर आएगा तो तीन नंबर का आएगा कि इसका प्रिंसिपल क्या होता है और इसका कंस्ट्रक्शन कैसे होता है और इसके यूजेज क्या होते हैं, ये तीन नंबर का क्वेश्चन बन सकता है। इसके कंस्ट्रक्शन में सबसे पहले हमारे पास इस तरह से एक कोर होती है। किसकी बनी होती है भाई कोर? किसी एक ग्लास की बनी होगी जो कि बहुत ही अच्छा ग्लास होगा, एक अच्छी क्वालिटी का ग्लास होगा, या फिर क्वार्ट्ज की बनी होगी। किसकी बनी होगी? क्वार्ट्ज की, या फिर एक अच्छे क्वालिटी के ग्लास से बनी हुई हमारे पास क्या होती है, एक कोर होती है। इसका कुछ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी होगा। लेट अस से इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है इस कोर का, एन वन है। अब इस कोर के बाहर से एक मटेरियल की लेयर होती है जिसे हम क्या बोलते हैं, क्लैडिंग बोलते हैं। इसके बाहर से इस तरह से एक मटेरियल की लेयर होती है जिसे हम क्या बोलते हैं, क्लैडिंग बोलते हैं। और ये जिस मटेरियल की एक क्लैडिंग बनी होती है उस मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इससे कम होता है। ये जो क्लैडिंग है यहां पर मान लिया इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, एन टू है, इसको हमने क्या बोला, क्लैडिंग। तो ये क्या होती है भाई, यहाँ पर क्लैडिंग होती है। इस क्लैडिंग का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है जो एन टू है वो कम होता है किससे, कोर के कंपैरिजन में। ये कंडीशन है। अब ये कंडीशन ऐसे क्यों चाहिए वो आगे समझ में आएगा आपको। ओके, नाउ अब ये optical fiber बन गया। अब इसको थोड़ा सा स्टेबल बनाने के लिए, इसको स्ट्रेंथ देने के लिए, ताकि ये टूटे ना या इसमें कोई बाहर से चोट ना आए, उसके लिए इसके बाहर से हम एक प्लास्टिक की कवर चढ़ा देते हैं यूं करके, एक जैकेट पहना देते हैं, प्लास्टिक का जैकेट, या बोल सकते हैं प्लास्टिक का कवर ऐसे हम पहना देंगे इसको। तो here we have a plastic का कवर। तो ये क्या लगा दिया मैंने यहाँ पर, प्लास्टिक जैकेट लगा दिया, प्लास्टिक का जैकेट इस तरह से यहाँ पर लगा दिया। क्लियर बात। तो ये क्या है भाई, कंस्ट्रक्शन है किसका, optical fiber का। क्या होता है यहाँ पर, एक कोर होती है जिसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स मैंने एन वन बोल दिया, जो किसका बना होगा, एक प्योर या बोलते हैं एक अच्छी क्वालिटी के ग्लास का बना होगा, या फिर किसका बना होगा, क्वार्ट्ज का बना होगा। उसके बाद यहाँ पर क्या होती है, क्लैडिंग होती है एक, और वो क्लैडिंग एक ऐसे मटेरियल की बनी होगी जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो कोर का मटेरियल है उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से कम होगा। फिर इसको थोड़ा सा स्टेबिलिटी देने के लिए, थोड़ा सा मजबूत बनाने के लिए बाहर से एक प्लास्टिक का जैकेट यहाँ पर पहना देंगे इस तरह से। क्लियर है बात। तो ये क्या है भाई, इसका कंस्ट्रक्शन है, बहुत सिंपल सा कंस्ट्रक्शन है, कोई ज्यादा यहाँ पर आपको सोचने वाली बात है नहीं। नाउ अब आता है क्या, propagation of light through optical fibre या propagation of optical signal, propagation of optical signal, of optical signal, ये इंपॉर्टेंट है समझना जरा। <clears throat> मान लो इस तरह से मेरे पास ये क्या है, optical fiber है, और ये optical fiber की कोर मैंने बनाई इस तरह से, इसका कुछ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, let us से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, एन वन बोल दिया मैंने। इसके बाहर से ये क्या लगी हुई भाई, ये क्लैडिंग लगी हुई है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, कोर के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से कम है। तो ये मेरे पास क्या है, इस तरह से क्लैडिंग है। ये optical fiber है, ये इसका इनिशियल पॉइंट है, एक एंड ये है और ये इसका दूसरा एंड है। मैं यहाँ से सिग्नल को पास कराऊंगा और यहाँ मुझे आउटपुट देखने को मिलेगा, यानी यहाँ से इनपुट दूंगा और यहाँ क्या मिलेगा मेरे को, आउटपुट मिलेगा। यानी यहाँ से मैं सिग्नल को भेजूंगा और यहाँ रिसीवर उसको रिसीव कर लेगा। ठीक है, अब भेजना कैसे है सिग्नल? सबसे पहले मेरे पास सिग्नल किस फॉर्म में होगा, एक करंट के फॉर्म में होगा या फिर इलेक्ट्रिक सिग्नल होगा। मैं सबसे पहले उसको एक ट्रांसमीटर से उस इलेक्ट्रिक सिग्नल को ऑप्टिकल सिग्नल में कन्वर्ट करूंगा। क्या किया मैंने, इलेक्ट्रिकल सिग्नल है मेरे पास, उस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को मैंने ऑप्टिकल सिग्नल में कन्वर्ट किया, माना वो कन्वर्ट हो गया। कन्वर्ट होने के बाद उस ऑप्टिकल सिग्नल को मैं इस तरह से इस क्लैडिंग में इंसिडेंट कराऊंगा। तो ये मेरे पास क्या है भाई, ऑप्टिकल, ऑप्टिकल सिग्नल है। मैंने इस ऑप्टिकल सिग्नल को कहां कराया, सॉरी क्लैडिंग नहीं, इस कोर में क्या कराया, इंसिडेंट कराया। अब ये कोर है तो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑब्वियसली बात है, बाहर क्या है, यहाँ एयर मान लो इधर, तो इधर एयर है तो ये डेंसर मीडियम है, रेयर मीडियम है, तो इस पर नॉर्मल ड्रॉ करूंगा तो it will bend towards the normal. ये इसकी सरफेस पर क्रॉस सेक्शन पर इंसिडेंट हुआ है तो it will bend, तो इस तरह से क्या हो जाएगी, ये नॉर्मल की ओर बेंड हो जाएगी। तो लाइट रे ऐसे करके आगे जाएगी, कहाँ पहुंचेगी, इधर पे पहुंचेगी। अब जैसे ही यहां पर पहुंची, मैंने अब यहां पर क्या करना है, अब लाइट रे कहाँ जाएगी, ये जानने के लिए मुझे यहाँ पर नॉर्मल ड्रॉ करना पड़ेगा। तो ये क्या हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा। और ये मेरे पास क्या है, यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंट आई है। अब होता क्या है, ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंट है ना, ये इस मीडियम जो कोर का मीडियम है उसके क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होता है। जो ये एंगल ऑफ इंसिडेंट आई है ये वाला, ये क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होता है। और हमने कल ही डिस्कस किया है, जब भी angle of incident critical angle से ज़्यादा होता है तो वहाँ पर हमें टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन देखने को मिलता है। तो ये लाइट रे क्या होगी, ऐसे दूसरे मीडियम में जाने के बजाय कहाँ आ जाएगी, उसी मीडियम में वापस आ जाएगी। अब यहाँ पर एक कंडीशन और होनी चाहिए, वो कंडीशन क्या है कि जिस मीडियम में लाइट रे जाना चाह रही थी उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इस कोर के रिस्पेक्ट में कम होना चाहिए। तो इसलिए मैंने यहाँ पर ये वाली कंडीशन लगाई है कि जो क्लैडिंग का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो कोर के कंपेयर में क्या है, कम है, या कोर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्लैडिंग से ज्यादा है, तभी हमें यहाँ पर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के दो कंडीशन होती है। पहली कंडीशन जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो मोर देन क्या होना चाहिए, क्रिटिकल एंगल। दूसरी कंडीशन लाइट रे डेंसर से रेयरर मीडियम में जानी चाहिए। इतनी बात समझ में आ रही है। और ये दोनों कंडीशन यहाँ पर फॉलो हो रही है, इसलिए लाइट रे क्या होगी, इस तरह से इंटरनली रिफ्लेक्ट हो गई। अब अगेन यहाँ पर क्या होगा, फिर सेम कंडीशन होगी, सेम चीज जो यहाँ पर हुआ वही यहाँ पर भी होगी। तो लाइट रे ऐसे क्या हो जाएगी, इंटरनली रिफ्लेक्ट हो जाएगी। फिर अगेन यहाँ पर क्या होगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, यानी मल्टीपल टाइम यहाँ पर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हमें देखने को मिलेगा। और फाइनल लाइट रे यहाँ से क्या हो जाएगी, इस तरह से बाहर निकल जाएगी। तो यहाँ से बाहर निकलेगी, यहाँ रिसीवर लगा होगा, वो इसको रिसीव कर लेगा और फिर ट्रांसमीटर लगा देंगे, इस ऑप्टिकल सिग्नल को दोबारा से किसमें कन्वर्ट कर देंगे, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में, और वहां हम यहाँ से हेलो बोला है, वहां हेलो सुनाई देगा। तो this is basic process of, और वी कैन से, uh, बेसिक तरीका है किसका, कि किस तरह से एक सिग्नल optical fiber से पास करता है। अब अगर आपसे कोई पूछे, बताओ भाई what is the principle in which optical fiber work, answer is total internal reflection. जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन है वही क्या है, प्रिंसिपल है किसका, optical fiber का। तो लिख लेना कहीं पर, अभी लिखाऊंगा मैं, टेंशन मत लो आप, ठीक है। तो ये क्या है हमारा optical fiber का वर्किंग, या किस तरह से एक सिग्नल optical fiber से पास करता है। क्लियर है इतनी बात? ओके, अब इतनी बात क्लियर है। अब एक के करे, क्या कर लेते हैं, optical fiber को, कोर को, क्लैडिंग को, प्लास्टिक जैकेट को, इन सबको डिफाइन कर लेते हैं, ठीक है। चलो भाई, सबसे पहले डिफाइन करते हैं optical fiber को। क्या होता है भाई optical fiber? जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, हमने पढ़ा भी अभी व्हाइट बोर्ड में, an optical fiber is a hair thin, thin होगा, ठीक है, लॉन्ग स्ट्रेड, स्ट्रेड क्या होता है, स्ट्रैंड क्या होता है, ए थिन थ्रेड को क्या बोलते हैं, स्ट्रैंड बोलते हैं, ऑफ क्वालिटी ग्लास और quartz surrounded by a glass coating of slightly lower refractive index is used as a guided medium for transmitting a optical signal from one place to another place। जो कि सिंपल सी डेफिनेशन है, यही हम अभी तक डिस्कस कर रहे थे। अब इसके अंदर होता क्या है, इसके अंदर होता है हमारे पास सबसे पहले इस तरह से एक कोर होता है और यहाँ पर एक इस तरह से एक क्लैडिंग होती है और ये मेरे पास क्या है भाई, ऑप्टिकल सॉरी प्लास्टिक जैकेट है और इस पूरे को हम क्या बोलते हैं, optical fiber बोलते हैं। सबसे पहले कोर को डिफाइन करते हैं। तो कोर क्या है भाई, <clears throat> लिखा हुआ है यहाँ पर, the central cylinder core is made of high quality glass, silica या plastic of refractive index N one. इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है यहाँ पर, एन वन है। ये कितना दिया है मेरे को इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन वन, यहाँ सॉरी क्या कर रहा हूँ, इसका नहीं, इसका, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना दे रखा है एन वन, क्योंकि ये मेरे पास क्या कोर है, ये जैकेट है। ओके, नाउ इसके बाद क्या है हमारे पास, क्लैडिंग है। क्लैडिंग क्या है, the core is surrounded by a glass of refractive index N two, यानी जो क्लैडिंग होती है वो भी किसकी बनी होती है, ये भी हमारी ग्लास की बनी होती है। लेकिन कंडीशन क्या है कि जो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, लेट अस से इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन टू है, तो जो एन टू होगा वो लेस देन क्या होगा, एन वन होगा। ये आपको पता होना चाहिए और अभी हमने डिस्कस भी किया। फिर उसके बाद यहाँ पर आता है क्या, प्लास्टिक जैकेट। इसका एक और नाम है क्या, बफर कोटिंग। क्या बोलते हैं इसको हम, बफर कोटिंग भी बोलते हैं। तो for providing safety and strength the cladding of optical fibre is enclosed in a jacket. ये वो जैकेट है जिसकी हम बात कर रहे हैं। तो इसने क्या कर रखा है, इस कोर को और इस क्लैडिंग दोनों को ऐसे कवर कर रखा है ताकि इसको क्या मिल सके, स्ट्रेंथ मिल सके। तो ये मेरे पास क्या हो गया भाई, optical fiber हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं किसकी, propagation of light through an optical fibre. और अभी हमने बोर्ड पर भी डिस्कस किया, सेम चीज मैंने यहाँ पर लिख दी है, आई होप आपने वो पढ़ा होगा। सॉरी क्या हुआ यार, propagation of light through an optical fibre. तो क्या बोल रखा है, when a light incident on one end of optical fibre at a small angle, it goes inside and suffer repetitive total internal reflection because the angle of incident greater than the critical angle of the fiber material with respect to its outer coating, as there is no loss of intensity in total internal reflection. ये बात आपको पता होनी चाहिए कि total internal reflection में वहाँ पर किसी भी टाइप का इंटेंसिटी का लॉस नहीं होता है। The outcoming beam is of as much intensity as the incident beam, यानी जो इंटेंसिटी इंसिडेंट बीम की होगी वही इंटेंसिटी यहाँ पर जो आउटकम बीम है उसकी भी होगी। लाइट एंड फिर आगे क्या बोल रहा है, even if the fibre is bent. और एक और खासियत है optical fiber की जो कि आपको नोट डाउन करनी है कि अगर optical fiber को हम बेंड भी कर दें, मोड़ भी दें, तब भी वहाँ पर लाइट वैसे ही प्रोपेल करेगा जैसे वो स्ट्रेट में कर रहा था। यानी उसको बेंड करने पर वहाँ पर किसी भी टाइप के एनर्जी का लॉस नहीं होता है, तब भी वहाँ पर जो optical fiber से ऑप्टिकल सिग्नल है वो बिना लॉस हुए या फिर इजीली पास कर जाता है। वही यहाँ पर लास्ट लाइन में लिखा हुआ है, ठीक।
आगे बढ़ते हैं, एप्लीकेशन ऑफ optical fiber, जो कि अगेन एक सिंपल टॉपिक है। क्या बोल रहा है, as a light, as a light pipe, मतलब as a light pipe, light pipe क्या होता है, एक ऐसा पाइप जिससे हम लाइट को पास करा सकते हैं, उसे हम क्या बोलेंगे, लाइट पाइप बोलेंगे। Optical fibre used in medical and optical examination. आपने देखा होगा ना, अगर आपने के अंदर, पेट के अंदर कहीं किसी जगह पर आपको लाइट को पहुंचाना है, क्योंकि पेट के अंदर अंधेरा है, तो अगर आपको वहाँ पर छेद करके वहाँ लाइट पहुंचाना है, तो इस तरह से क्या कर सकते हैं हम, एक लाइट पाइप का यूज़ कर सकते हैं, जो क्या होता है, एक optical fiber होता है, ताकि हम वहाँ पर देख सकें कि क्या दिक्कत आ रही है। फिर उसके बाद दूसरा होता है यहाँ पर क्या, they are used in transmitting and receiving electric signal in telecommunication. और ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर यहाँ से इलेक्ट्रिक सिग्नल जाएगा तो यहाँ रिसीव इलेक्ट्रिक सिग्नल नहीं जाएगा, कौन सा सिग्नल जाएगा, एक्चुअल में करेंगे क्या, इलेक्ट्रिक सिग्नल तो यहाँ से भेजेंगे, लेकिन यहाँ पर एक ट्रांसमीटर लगा होगा, वो ट्रांसमीटर इलेक्ट्रिक सिग्नल को ऑप्टिकल सिग्नल में क्या करेगा, कन्वर्ट करेगा। तो they are use in transmitting and receiving electric signal, लेकिन इलेक्ट्रिक सिग्नल को पहले हमें किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, ऑप्टिकल सिग्नल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तभी हम उसको क्या कर सकते हैं, इस optical fiber से ट्रांसमिट कर सकते हैं। तो ये क्या है भाई, इसके यूजेज हैं। तो this is all about optical fibre, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास में एक और नए टॉपिक के साथ। तो थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।